हलो दोस्तो आप सभी का मेरे चैनल बिना इस्टडी केन में स्वागत है दोस्तो जैसे ही राज्य में अचार सहीता हटी और परिक्षाओं का दौर प्रारम्ब हो गया है दोस्तो चैनल गड़ में प्राम्री वा मिडिल इस्कूल के लिए टीटी मार्च में पिछली बार बैठे थे करीब एक लाग अभ्यार थी सिक्षक पात्रता परिक्षा के लिए आवेदन की प्रक्रिया इसी माह में नियम और सर्ते अभी तै नहीं आवेदन के लिए जारी होंगे सूचना 36 गड़ सिक्षक पात्रता परिक्षा यानी TET एक बार फिर आयोजित होनी जा रही है मार्च में परिक्षा होने की संभावना है परिक्षा कक्षा पहली से 5 वी और 6 वी से 8 वी के संदर्व में आयोजित की जाएगी इसके क्वालिफिकेशन करने पर प्राइमरी वर मिडल इस्कूल में अध्यन की पात्रता मिलेगी पिछली बार TET में एक लाग से अधीक परिक्षार्थियों ने परिक्षा दिलाए थे पिछले वर्स फरवरी में एक्जाम हुआ था तो इस वर्स मार्च में होने की संभावना है इन परिक्षाओं के लिए नियम एवं सरते क्या होगी अभी तक तय नहीं है आवेदन के साथ ही नियम वसरते की सूचना भी जारी होगी पिछली बार जब TET का आयोजन की गई थी तब DLAड और BED होना अनिवार्य था और दोस्तो अप्रेल में होगी डाटा एंट्री ओपरेटरों की परिक्षा लोग निर्वान विभाग के तहत डाटा एंट्री ओपरेटर साहय ग्रेट तीन सिग्र लेखन हिंदी एवं इस्टेनो टाइपिस्ट के पद पर भरती होगी इसके लिए व्याप्पम से भरती परिक्षा आयोजित की जावेगी संभावना है कि यह परिक्षा अप्रेल में होगी इसके लिए भी आविदन की प्रक्रिया इसी महने में सुरू होगी टीटी सर्टिफेकेट की पात्रता साथ साल के लिए हैं आप सभी को मालूम है तो दोस्तों परिक्षाओं का दौर मार्च से ही सुरू होगा नए साल में व्याप्पम से भरती पात्रता वप्रेस परिक्षाओं का दौर मार्च से सुरू होगा सितंबर अक्टूबर 2019 के बाद व्यापम से परिक्षा नहीं हुई है अब एक बार फिर परिक्षा के आयोजन की तयारी है इसकी सुर्वार T.E.T. से होने की संभावना जाता है अप्रेल में भरती परिक्षाओं के लिए प्रवेश परिक्षा भी होगी इसके लिए भी कलेंडर तियार किये जा रहे है तो दोस्तो जैसे ही T.E.T. का नोटिफिकेशन आएगा हम इसके लिए special course चलाएंगे जिसे आप लोगों को फायदा हो सके तो तैंकी दोस्तो वीडियो कैसा लगा कॉमेंट करके जरूर बताईए